आज नागरिक्ता बिल पर अमेसा ने एक जंग छेड़ी है हर हर मोदी घरगर मोदी के तरज पर इस समय घरगर नागरिक्ता को लेकर भाजपा लाजपतनगर में है जहां से आगाच कर रही है चुकि कवायद नागरिक्ता को घरगर पहुचाने की है तो साध कहीं न कहीं टिकट और विधान सभा चुनाओ के मद्दे नजर कारिकरता भी अपने जोसो खरोस में है कुछ ऐसा ही नजारा देखने को मिल रहा है जब नागरिक्ता के सपोर्ट में भाजपा कारिकरता और उनके नेता अपने जन बल के साथ अमे साजी की अगवाई में हैं इस समय मैं खड़ा हूँ जंगपुरा विधान सभा से एक चर्चित चेहरा जो की प्रबुद्ध हैं एडवोकेट हैं और अपने साथियों के साथ इस समय नागरिक्ता बिल को पूरी तरीके से सपोर्ट करने के लिए फढ़े हैं जिनका मानना है कि ये नागरिक्ता छिनने का नहीं बलकि सभी को सम्मान देने का है जिनको ये हक नहीं मिला था दलिन जी क्या लगता है आपको कि ये संख्या अमिसाजी की संख्या में कोई बढ़ोत्तरी करेगी निश्चित रूप से जंगपूरा विदान सभा इस बार हम जीतेंगे और नाहीं मकानों में बलकि जुग्यों ने भी इठाना है कि मोदी जी की सरकार को यहां कायम करना है तो नागरिक्ता को लेकर के आप लोगों का क्या रुख है नागरिक्ता हमने ये जो भ्रम फैलाया गया है आमादमी द्वारा या पांग्रोस द्वारा इस भ्रम को दूर करना है लोगों को ये बताना है कि नागरिक्ता शंशोधन बिल लोगों को सम्मान दे रहा है लोगो में अमन भाइचारा चैन बना रहे हैं यहां पर भारत वर्ष में यह हम चाहते हैं जंकुरा में यही मेसेज हम लोग दे रहे हैं नलिन तृपाठी जी ने बड़ा साफ सुत्रे तरीके से बोला कि ब्रहम मिम्मत आए आए जानते हैं कुछ साथियों से जो उनके साथ हैं उनक के बातों से पूरी तरह साहिमात है तो ऐसा लग रहा है कि नलिन जी आप सब की यानि जंगपुरा विधान सभा की आवाज बनने के लिए पूरी तरीके से तयार है तो आप लोगों के साथ जो की जंगपुरा विधान सभा से सभी कारकरताओं के साथ हैं उनको विधान सभा के रास्ते पर आगे प्रसस्त करें